हरियाणवी में BHAGAVAD GITA प्रस्तुतकर्ता Svayam Prakash Sharma। सोलहवां अध्याय। सोलहवें अध्याय में श्री भगवान देव स्वभाव वाले और असुर स्वभाव वाले लोगों के बाबत बतावे से। उन दोनों के अपने अपने परिणाम, असुर स्वभाव वाले लोगों का विस्तार से वर्णन, नरक के तीन द्वार इच्छा, क्रोध और लोभ, और कर्तव्य और कर्म खातर शास्त्रों की प्रामाणिकता न मानना, इन सब के बाबत श्री भगवान अर्जुन ने बतावे से। अध्याय। श्री भगवान बोले, सुन पार्थ, इस संसार में दो तरह के जीव पैदा हुए से, एक तो से देव स्वभाव वाले और दूसरे से असुर स्वभाव वाले। देव स्वभाव वाले लोगों के खास गुण यो से निर्भयता, मन की शुद्धता, ज्ञान और योग का सही सही और संतुलित पालन, दान, आत्मसंयम, यज्ञ करना, शास्त्रों का पढ़ना समझना, तप और ईमानदारी, इच्छा, सत्य, क्रोध का ना होना, त्याग, शांति, दूसरों में दोष ना ढूंढना, करुणा, लोभ का न होना, मिठास, कोमलता, लज्जा, ठहराव, क्षमा, धैर्य, पवित्रता और इन तीनों द्वेष, ईर्ष्या और अभिमान, इन तीनों का न होना। असुर स्वभाव वाले लोगों में दंभ, दिखावा, घमंड, बहुत ज्यादा अभिमान, कठोरता, अज्ञान और पाखंड खास होवे से। जित देव स्वभाव वाले गुण मोक्ष दिलान वाले होवे से, उड़े असुर स्वभाव वाले बंधन में डालन वाले होवे से। तू दुखी में ना हो पार्थ, क्योंकि तू ते देव स्वभाव लेके जन्मा से। देव स्वभाव वाले लोगों का विस्तार ते वर्णन पहला कर दिया गया से, अब तो असुर स्वभाव वाले लोगों के बाबत सुन। असुर स्वभाव वाले लोग ना ते कर्म के मार्ग न जाने से, ना ही वो लोग त्याग के मार्ग न जाने से। उन लोगों में ना तो पवित्रता पाई जा से, ना सदाचार और ना ही उन लोगों में सच्चाई पाई जावे से। असुर स्वभाव वाले लोग नु मानने से कि यो संसार मिथ्या से, इस संसार का कोई आधार कोना सै, इस संसार का कोई नियामक कोना सै। वो नू कहवे सै कि यो संसार किसी नियमित कारण की वजह ते कोना बना, बल्कि यो संसार सिर्फ काम इच्छा ते ही बना सै। इस करके इस नजरिया ने मजबूती ते अपना के यो थोड़े ज्ञान आले और बिना बुद्धि आले लोग इसे क्रूर कर्म करण खातर हमेशा तैयार रहे सै, जिसते संसार का अहित और नुकसान ही होवे सै। काम इच्छा ते कदे भी तृप्त न होने वाली लालसावां के बस में होने की वजह ते पाखंड, घमंड, बहुत ज्यादा अभिमान और अहंकार ते भरे मूढ़ता की वजह ते गलत नजरिया अपना के इसे लोग अपवित्र निश्चयों और बुरे इरादा ते ही कर्म करें से। यो लोग इसी अनगिनत चिंताओं के तले दबे रहे से, जो चिंताएं उनकी मौत गैला ही खत्म होंगी। वो अपनी इच्छाओं की तृप्ति नहीं सबसे ऊंचा लक्ष्य मानने से, और साथ साथ वो यो भी समझे से कि बस यो ही सब कुछ से और इसने छोड़ और कुछ भी कोना से। सैकड़ों लालसाओं के जाल में बंधे हुए वासना और क्रोध के बस में होके यो लोग अपनी इच्छाओं की तृप्ति खातर, अपनी इच्छाओं की पूर्ति खातर अन्याय ते और गलत तरीकों ते खूब सारी धन संपत्ति वगैरह इकट्ठी करन में लगे रहे से। असुर प्रकृति वाला प्राणी नू सोचे से, मैंने आज यो पा लिया से, इस इच्छा ने भी मैं आज ही पूरा कर लूंगा, यो आज मेरा हो गया से, और भविष्य में काल और धन संपत्ति जमीन जायदाद वगैरह मेरी हो जाएगी। यो दुश्मन मैंने आज मार डाला से और दूसरे कई और दुश्मनों ने भी मैं मार दूंगा। मैं ईश्वर सूं, मैं आनंद लेने वाला सूं, मैं बलवान सूं, मैं सुखी सूं, मैं धनवान सूं, मैं ऊंचे कुल में जन्मा सूं, मेरे बराबर और कौन से। मैं यज्ञ करूंगा, मैं दान दूंगा, मैं आनंद मनाऊंगा। अज्ञान के कारण और मोह में फंसे हुए वो इसी बात करें से।
अपनी सोच और अपने विचारों की वजह ते भ्रम और मूढ़ता के जाल में फंसे हुए और अपनी इच्छाओं की तृप्ति गैल्या लगाव आसक्ति की वजह ते वो अपवित्र नरक में गिर जा से। मिथ्या, गर्व में भूले, हठी, अभिमान और धन दौलत के अहंकार तक भरे नियमों का ध्यान रखे बगैर वो सिर्फ दंभ तय नाम खातर ही यज्ञ करें से। अहंकार, बल, अभिमान, काम और क्रोध के बस में होके ये द्वेषी लोग अपने और दूसरे लोगों के शरीर में निवास करने वाले मेरे ते भी, ईश्वर ते भी नफरत करे से। इन नराधमों, इन क्रूर, इन बुरे कर्म और द्वेष करने वाला ने मैं हमेशा जन्म और मृत्यु के इस चक्कर में डाले रखा हूं और उनने मैं असुर योनियों में ही भेजता रहूं सूं। असुर योनियों में पड़े हुए यो मूढ़ प्राणी जन्म जन्मांतर में भी मैंने प्राप्त कोना कर पाते, बल्कि यो अधम दशा यो नीचे नरक की ओर ही गिरते रहे से। आत्मा ने विनाश की ओर ले जाने वाले इस नरक के तीन द्वार से, जो से इच्छा, क्रोध और लोभ। इस करके आदमी ने इन तीना ने, इच्छा, क्रोध और लोभ, आदमी ने इन तीना ने त्याग देना चाहिए। जो आदमी अंधकार की ओर ले जान वाले नरक के इन तीना द्वारा ते छूट जा से, वो उन कर्मा ने ही करे से जो आत्मा खातर कल्याणकारी से, और इन ते उसने परम गति मिल जा से। पर जो आदमी शास्त्रों के नियमों ने छोड़ दे से और जो आदमी अपनी इच्छाओं के मुताबिक ही कर्म करता रहे से, इसी आदमी ने ना तो सिद्धि मिले से, ना सुख मिले से और ना ही उसने परम गति ही मिले से। इस करके पार्थ के करना चाहिए और के करना नहीं चाहिए, यो सब जानन खातर तू शास्त्रों ने ही प्रमाण मान और शास्त्रों में बताए गए नियमों के मुताबिक ही तन्ने अपना कर्म और अपना कर्तव्य करते रहना चाहिए। गीता का सोलहवां अध्याय संपन्न होया। ओम शांति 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 ओम।